अभी मेरे पास फिलहाल दो डिवाइस है, एक है realme का और दूसरा है redmi की डिवाइस। और दोनों डिवाइस में जो screen recorder वाला जो फीचर देखने को मिलता है, कैसे वर्क करता है वो मैं आपको बताऊंगा। अगर आपके पास कोई भी android mobile है और इस एप्लीकेशन को यूज़ करना है तो आप यूज़ कर सकते हैं। कैसे डाउनलोड कीजिएगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो आपके पास कोई भी माइक होना चाहिए, चाहे वो बोया का माइक हो या ईयरफोन यूज़ करते हो, उसको यूज़ करके आप यहाँ पे रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। एक्सटर्नल माइक यूज़ करना है वो यूज़ कीजिए और माइक को इनेबल करने के बाद अपने वॉइस ओवर कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले यहाँ पे बताता हूँ realme में realme में screen recorder कैसे वर्क करता है और क्या क्या फीचर देखने को मिल जाता है। तो अगर आप यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल में जाते हैं तो नोटिफिकेशन पैनल में जाने के बाद आपको यहाँ पे देख लेना है कि screen recorder के नाम से कोई भी यहाँ पे ऑप्शन फंक्शन मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, तो ये आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अगर ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है तो then आप सेटिंग में भी जा सकते हैं और सेटिंग में जाने के बाद एडिशनल सेटिंग में जाइएगा। तो एडिशनल सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे screen recording के नाम से ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने में इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा। सबसे पहले रिकॉर्ड सिस्टम साउंड वाला ऑप्शन मिलेगा और साथ में आपको यहाँ पे ईयरफोन साउंड वाला ऑप्शन मिलेगा, माइक्रोफोन। अगर आप माइक्रोफोन यूज़ कर रहे हैं, उससे रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं, वॉइस ओवर करना चाहते हैं, तो ये दोनों ऑप्शन को आप यहाँ पे इनेबल कर सकते हैं। तो एक्सटर्नल माइक यूज़ करें या आपको माइक्रोफोन यूज़ करना है वो यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे डेफिनेशन में हाई क्वालिटी में अगर रिकॉर्डिंग करना है तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। साथ में फ्रेम रेट पे क्लिक करते हैं तो फ्रेम रेट पे क्लिक करने के बाद थर्टी एफ पी एस, चौबीस एफ पी एस और फिफ्टीन एफ पी एस वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। या डायनेमिक में यूज़ करना है वो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा फ्रंट कैमरा वीडियो का। अगर रिकॉर्डिंग के दौरान अगर आपको अपने फ्रंट कैमरे में अपने फेस को यहाँ पे शो करवाना है तो वो भी आप यहाँ पे शो करवा सकते हैं। साथ में शो स्क्रीन टच वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। स्क्रीन पर टच कीजिएगा तो इसका जेस्चर भी यहाँ पे वर्क करेगा। कैसे वर्क करेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। साथ में वीडियो की क्वालिटी को इंप्रूव करना चाहते हैं, हाई क्वालिटी में रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो वो फॉर्मेट आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं कि screen recording करते हैं तो screen recording कैसे कर सकते हैं और फ्रंट कैमरा कैसे ऑन होता है वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डर को एक बार ऑन कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पे ऑन कर लिया। ऑन करने के बाद यहाँ पे देखिए माइक वाला ऑप्शन देखने मिलेगा, साथ में आपको साउंड वाला ऑप्शन देखने मिलेगा। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे माइक्रोफोन का भी ऑप्शन मिल जाता है और सिस्टम साउंड वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर किसी को बंद करना है तो वो बंद कर सकते हैं। और जैसे अगर आप यहाँ पे रिकॉर्डिंग पे क्लिक कीजिएगा, रिकॉर्डिंग का क्लिक करने अपने फेस को आप यहाँ पे फ्रंट कैमरे में दिखा सकते हैं। साथ में जो screen recording है वो भी यहाँ पे इनेबल रहती है। और जैसे आप यहाँ पे screen recording को रिकॉर्ड कर लेते हैं, then उसके बाद अगर आप यहाँ पे देखें प्ले कीजिएगा तो प्ले करने के दौरान आप यहाँ पे देख सकते हैं screen recording में यहाँ पे वर्क कर रहा है। साथ में जो फ्रंट कैमरा है वो भी आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये वर्क करता है। चलिए बात करते हैं redmi के डिवाइस में। तो redmi के डिवाइस में screen recording कैसे इनेबल कर सकते हैं और इसमें क्या क्या फंक्शन देखने को मिलता है। तो उसी प्रकार आप यहाँ पे कंट्रोल पैनल में जाइएगा और कंट्रोल पैनल में जाने के बाद आपको यहाँ पे देख लेना है कि screen recording कहाँ पे है।
तो ये ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये अगर देखने को नहीं मिलता है तो एडिट वाले पे क्लिक करके आप इस फंक्शन को यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे में ऐड वाला ऑप्शन देखने मिलेगा, तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग को आप यहाँ पे कंट्रोल पैनल में ऐड कर लें। उसके अलावा अगर ये ऑप्शन यहाँ पे शो नहीं होता है then आपको क्या करना है, आपको बाहर में ही एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा स्क्रीन रिकॉर्डर का। ये स्क्रीन रिकॉर्डर वाला ऑप्शन मिला, इस पर आपको क्लिक कर देना। क्लिक कर इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा। सेटिंग पे आपको जाना है और सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन देखने मिलेंगे। सबसे पहले रेजोल्यूशन वाला ऑप्शन मिलेगा, तो फुल एच डी में आप यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। वीडियो की क्वालिटी भी आप फुल एच डी में यहाँ पे रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड और लैंडस्केप वाला भी ऑप्शन देखने मिलेगा। साउंड सोर्स पे क्लिक कीजिएगा तो आपको माइक का भी ऑप्शन मिलेगा, साथ में सिस्टम साउंड का ऑप्शन मिलेगा और अगर म्यूट करना है तो म्यूट भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे फिक्स फ्रेम रेट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। फ्रेम रेट को अगर फिक्स करना है तो वो कर सकते हैं और इसको अगर चेंज करना है तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे लॉक स्क्रीन टू एंड वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर इस फीचर को अगर आप यहाँ पे ऑफ कर देते हैं तो लॉक स्क्रीन करने के बाद भी आपका स्क्रीन रिकॉर्डर यहाँ पे ऑन रहेगा और आप अभी अपना वीडियो को रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। साथ में शो टच जेस्चर वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा और बटन पर टैप कीजिएगा तो उसका भी जेस्चर यहाँ पे वर्क करता है। तो आपके पास कोई भी ईयरफोन हो या माइक्रोफोन हो, उसको आपको क्या करना है, इस प्रकार से यहाँ पे कनेक्ट कर लेना है। और कनेक्ट करने के बाद दोस्तों जैसे आप यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डर को ऑन कीजिएगा तो ऑन करने के बाद कैसे फंक्शन करता है, लॉक स्क्रीन में कैसे वीडियो रिकॉर्डिंग होता है, चलिए वो आप यहाँ पे देख लीजिए। जैसे यहाँ पे रिकॉर्डिंग हो रहा है और रिकॉर्डिंग होने के बाद कहीं पे भी टैप कीजिएगा तो टैप करने के बाद देख सकते हैं इस प्रकार का यहाँ पे टैप जेस्चर देखने को मिलता है। उसके अलावा दोस्तों जैसे अगर आप अपने फ़ोन को यहाँ पे लॉक करते हैं, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे फ़ोन को लॉक करूँगा, लॉक करने के बाद आप देख सकते हैं लॉक स्क्रीन में अगर कोई रिकॉर्डिंग करना है तो वो भी यहाँ पे रिकॉर्डिंग होते रहता है और ये रिकॉर्डिंग ऑटोमेटिक आपका यहाँ पे बंद नहीं होता है। फिलहाल आप यहाँ पे देख सकते हैं रिकॉर्डिंग यहाँ पे हो रहा है और रिकॉर्डिंग होने के बाद कैसा यहाँ पे वीडियो देखने को मिलता है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए एक बार मैं आपको यहाँ पे प्ले करके दिखा देता हूँ। तो जैसे मैंने यहाँ पे वीडियो को रिकॉर्डिंग किया है, स्क्रीन को रिकॉर्डिंग किया है और रिकॉर्डिंग करने के दौरान देख सकते हैं जहाँ पे भी टैप करता हूँ तो टैप करने के बाद यहाँ पे पता चल जाता है कि कहाँ पे मुझे टैप करना है। तो ये फीचर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और उसके अलावा जैसे मैंने यहाँ पे फ़ोन को लॉक किया था और लॉक करने के बाद देख सकते हैं लॉक स्क्रीन का भी जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है यहाँ पे रिकॉर्ड होते रहता है, तो आपको पता चल जाता है कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पे वर्क कर रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं ये दोनों एप्लीकेशन को कैसे आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो सिंपली क्या करना है, टेलीग्राम ग्रुप में चले जाना है और मेरा एक ग्रुप देखने को मिलेगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ जाके आप ग्रुप ज्वाइन कर ले और ए पी के फाइल को आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके ज़रूर बताएं।